Hello, praise the Lord, God's morning again. एक और बार दिल की गहराई से धन्यवाद, स्तुति, तारीफ और जय जयकार। आज आपकी योजना क्या है? आराम करने की या आराधना में एक साथ सम्मिलित होने की? ज़रूरी है। I was speaking to brother और उन्होंने एक शब्द कहा जो मुझे बहुत मज़ेदार लगा। And I always talk about fellowship. हमेशा फेलोशिप के बारे में आप मुझसे सुनते हैं और इसमें जो फेलोशिप है, इस शब्द का जो संधि विच्छेद किया बड़े मज़ेदार ढंग से। तो fellowship means fellowship with the Lord, you and Lord in one ship. That is great fellowship. Hallelujah. मज़ा आया मुझे। एंड यस, यू नो, थोड़े छोटे छोटे शब्द हम हमारे विश्वास को बढ़ा देते हैं, हमारे विश्वास को घटा देते हैं, हमारे विश्वास को इधर या उधर कर देते हैं। यू नो, जब अब मनुष्य को पाप करना होता है ना, तो वो अपने मन को मनाता है, it's okay to do something, छोटा सा ही करने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, it's a part of human life, मनुष्य के जीवन का एक भाग है, इट्स ओके। अगर आपने कुछ गलत कह दिया, उसने भी तो कहा था, न्याय परमेश्वर करेगा। And you actually try to take your side, आप अपना साइड लेने की कोशिश करते हैं, अपने शरीर की अभिलाषा की side. It's okay to relax, it's okay not to pray, it's okay to sleep more, it's okay not to read Bible, it's okay you are tired, आप थके हुए हो, आप परेशान हो, आप दुखी हो, इट्स ओके, हाँ चलता है, कोई बात नहीं, चलता है, चलता है, चलता है। ये चीज़ें आपको आपकी संगति जो परमेश्वर के साथ होनी चाहिए उससे रोकती है। बुरी बात है। तब क्या करेंगे? पौलुस ने कहा था कि मैं अपनी देह को मारता कूटता हूँ, क्योंकि वो जानता है इस बात को। और वैसे आप भी जानते हैं, ऐसा तो है नहीं कि कुछ छुपा हुआ है आपसे। बट वेयर वी आर, हम हैं कहाँ? ओके, लेट्स स्टार्ट. आज हम पढ़ेंगे सत्रह अध्याय और ये है यिर्मयाह की पुस्तक। कई बार लोग बोलते हैं कि why don't you write the number of chapter number, अरे पूरा चैप्टर मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ। तो अगर आप ये कहेंगे कि आप कौन सा चैप्टर और कौन सी बाइबल वर्ड्स पढ़ रहे हैं, तो मतलब ये बहुत ज़्यादा मेहनत का काम हो जाएगा, हर बार लिखना पॉसिबल नहीं है। And sometime I read almost five ten Bible words together, सब एक साथ पढ़ रहा हूँ। So I don't think so it's necessary. बहुत सारे लोग आ, को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। They know this, I am reading chapter seventeen, so means they have to follow it. Okay, let's start. आइए शुरुआत करते हैं। यहूदा का पाप और उसका दंड। यह है सत्रह अध्याय का पहले वचन से मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, पूरा अध्याय पढ़ूंगा।
यहूदा का पाप लोहे की टांकी और हीरे की नोक से लिखा हुआ है। यहूदा ने जो जो पाप किया वो सब लिखा हुआ है। याद रखिए, जैसे कि मैंने कहा था कि धन्य वो जिसका लेखा यहोवा ना ले। यहूदा जो है ना, उसने वो कुछ किया था जिससे भी परमेश्वर माफ क्यों करे, लेकिन हाँ, यहूदा को परमेश्वर ने माफ किया। दो बातें हैं। It seems that उसके पाप का लेखा नहीं लिया गया, पर यहूदा ने अपने पाप को अंगीकार किया और परमेश्वर के पास उसकी योजना है। I was listening someone testimony और उस भाई ने कहा कि मैंने तीन बार आत्महत्या करने की कोशिश की। परमेश्वर के पास एक योजना है, इसलिए परमेश्वर ने उसे बचा के रखा। आपके लिए, मेरे लिए, हम में से हर एक के लिए एक योजना है, और वो जो योजना परमेश्वर के पास है उसे वो किसी भी रीति से पूरी करेगा, चाहे कोई भी रुकावट क्यों ना हो। इजरायलियों के लिए परमेश्वर की योजना थी कि वो उनको मिस्र से निकालकर कनान देश ले जाए, वो जगह जो यहोवा ने उनके लिए प्लान की। अब इजरायलियों ने रोड़ा डाला है, रुकावट डाली है, अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है, और वो यहोवा के सामने यहोवा को रिस दिलाया, इसलिए चालीस दिन चालीस रात का सफर उनका चालीस सालों में बदल गया। तो ये परमेश्वर की योजना में नहीं था। अब्राहम के द्वारा इसहाक का जन्म होना परमेश्वर की प्लानिंग में नहीं था, बट ये हुआ, ये हुआ है। They made their choices. परमेश्वर ने आपके लिए भला ही सोचा है, पर अगर आप बुरा करना चाहो, your free will, आप आराम से वो कर सकते हो। बट अगर आप वो करना चाहो जो परमेश्वर की इच्छा है, तो परमेश्वर ने तो आपके लिए वही इच्छा रखी है। परमेश्वर कभी बुरी बातों के लिए इच्छा नहीं रखता। God has plan and purpose behind each one of us. Chapter 17 verse 1. यहूदा का पाप लोहे की टांकी और हीरे की नोक से लिखा हुआ है। इसका मतलब लोहे की टांकी है ना, लोहे की वो जो छीणी जिसको बोलते हैं, अलग-अलग भाषा में लोग अलग-अलग, मतलब पत्थर पर जो ऐसे ऐसे ठोका पीटी करके है ना, वैसा लिखा हुआ, हीरे की नोक से लिखा हुआ है जो मिटाया नहीं जा सकता, उसके पाप मिटेंगे नहीं। वह उनके हृदय रूपी पटिया और उनकी वेदियों के सींगों पर भी खुदा हुआ है। उनकी वेदियां और अशेरा नामक देवियां जो हरे पेड़ के पास और ऊंचे टीलों के ऊपर है, वे उनके लड़कों को भी स्मरण रहती हैं। हे मेरे पर्वत, तू जो मैदान में है, तेरी धन संपत्ति और भंडार मैं तेरे पाप के कारण लुट जाने दूंगा, और तेरे पूजा के ऊंचे स्थान भी जो तेरे देश में पाए जाते हैं, तू अपने ही दोष के कारण अपने उस भाग का अधिकारी न रहने पाएगा जो मैंने तुझे दिया है। और मैं ऐसा करूंगा कि तू अनजाने देश में अपने शत्रुओं की सेवा करेगा, क्योंकि तूने मेरे क्रोध की आग ऐसी भड़काई है जो सर्वदा जलती रहेगी।
If you are doing a mistake means you have to pay the price. हर एक गलती की कीमत तो चुकानी पड़ती है। आप नहीं चुकाएंगे तो कोई और चुकाएगा, पर डेफिनेटली कीमत तो चुकानी पड़ेगी। आपके और मेरी गलतियां जो थी, उन गलतियों की कीमत yashu mashi ने चुकाई है, क्योंकि हमारे पास तो ऐसा कुछ नहीं था कि हम अपनी जान देकर भी इस कीमत को चुका पाते, क्योंकि हम पवित्र हैं ही नहीं। कीमत मतलब जो है वो तो अच्छी होनी चाहिए ना। वेल, आगे बढ़ें। वर्स फाइव, यहोवा यूं कहता है, श्रापित है वह पुरुष जो मनुष्य पर भरोसा रखता है और उसका सहारा लेता है। जिसका मन यहोवा से भटक जाता है वह निर्जल देश के अधमरे पेड़ के समान होगा और कभी तक भलाई न देखेगा। वह निर्जल और निर्जन तथा लौंचाई भूमि पर बसेगा। अ, मैं जवानों के साथ बैठा था and I was talking, they ask me, sir आपका चश्मा थोड़ा सा अजीब है, ये चश्मा आपने कब खरीदा, बहुत पुराना पहले खरीदा क्या? मैंने कहा तुम लोग मुझे जानते हो मैं चीज़ें नहीं खरीदता, बहुत रेयरली खरीदता हूँ, you know it's grace. मेरे पड़ोसी ने मुझे दिया क्योंकि उनका चश्मे का बिजनेस था। मुझे दो चश्मे दिए, पहले एक दिया, दैट्स गुड, एविएटर डिज़ाइन जो लुक्स अच्छा लगता है। ये चश्मा ये भी एक अच्छा है, बट थोड़ा सा अलग शेप है जो ज़्यादातर लोग नहीं पहनते, पर मुझे फ्री में मिला है इसलिए मैं पहन रहा हूँ। एंड देन आई सेड, प्रभु ऐसे लोगों को और भी लाए जो बड़ी बड़ी चीज़ों को दे ताकि हम और अच्छे से अपने कामों को कर सकें। जब मैंने ये कहा, सो दे सेड ओके अच्छा है आपको मिले हमको भी दे दो। And then again I said, you know it was joke, ये मजाक था। फिर मैंने कहा कि जो धीरज धरता है और परमेश्वर पे मनुष्य भरोसा रखता है, मनुष्यों पर नहीं, परमेश्वर उसे अपने आप प्रोवाइड करता है। अगर आप किसी चीज़ की चाह नहीं रखते, परमेश्वर आपको प्रोवाइड करेगा, which is quite necessary for you. जो आपके लिए ज़रूरी है, हर भली वस्तु जो भी आपके लिए वो परमेश्वर आपको निश्चित रूप से दे देगा, कैसे भी देगा, किसी के भी द्वारा देगा। लेकिन अगर आप किसी चीज़ के पीछे देखते रहेंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, इधर इधर उधर उधर देखते रहेंगे, और अगर आप यहोवा को नहीं देख रहे तो आप कभी भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे। That's the experience what I am exactly experiencing every day in my life. आप लीजिए, शुरुआत कीजिए, नम्रता लाइए, धीरज लाइए और संयम रखिए, परमेश्वर फलवंत और बलवंत करेगा हर बात में। सात पद पढ़ूंगा। धन्य वह पुरुष जो यहोवा पर भरोसा रखता है, जिसने परमेश्वर को अपना आधार माना हो। वह उस वृक्ष के समान होगा जो नदी के किनारे लगा हो और उसकी जड़ जल के पास फैली हो। जब धूप होगी तब उसको न लगेगी, उसके पत्ते हरे रहेंगे और सूखे वर्ष में भी उसके उनके विषय में कुछ चिंता ना होगी, क्योंकि वह तब भी फलता रहेगा। ऑफ कोर्स जहाँ है ब्लेसिंग के स्पेस है। एनीवे नाइन वर्ड्स पढ़ूंगा, नौ पद। मन तो सब वस्तुओं से अधिक धोखा देने वाला होता है उसमें असाध्य रोग लगा है, उसका भेद कौन समझ सकता है? मैं यहोवा मन की खोजता और हृदय को जांचता हूं, ताकि प्रत्येक जन को उसकी चाल चलन के अनुसार अर्थात उसके कामों का फल दूं। सबसे अधिक धोखे वाला कौन है? मन। जो अन्याय से धन बटोरता है वह उस तीतर के समान होता है जो दूसरी चिड़िया के दिए हुए अंडों को सेती है। उसकी आधी आयु में ही वह उस धन को छोड़ जाता है और अंत में वह मूढ़ ही ठहरता है। हमारा पवित्र आराधनालय आदि से ऊंचे स्थान पर रखे हुए एक तेजोमय सिंहासन के समान है, जो यहोवा हे इज़राइल के आधार जितने तुझे छोड़ देते हैं वे सब लज्जित होंगे। जो तुझसे भटक जाते हैं उनके नाम भूमि ही पर लिखे जाएंगे, क्योंकि उन्होंने बहुते जल के सोते यहोवा को त्याग दिए हैं। आपकी रोज की जिंदगी निर्भर करे कि आप किस तरह से परमेश्वर की आशीष प्राप्त करेंगे। तो शुरुआत अच्छी तरह से कीजिए ना। आमीन। वर्स 14, यिर्मयाह द्वारा सहायता की याचना। हे यहोवा, मुझे चंगा कर, तब मैं चंगा हो जाऊंगा, मुझे बचा, तब मैं बच जाऊंगा, क्योंकि मैं तेरी ही स्तुति करता हूं। सुन, वे मुझसे कहते हैं, यहोवा का वचन कहाँ रहा, वह अभी पूरा हो जाएगा। परंतु तू मेरा हाल जानता है, मैं तेरे पीछे चलते हुए उतावली करके चरवाहे का काम नहीं छोड़ा, न मैंने उन आने वाली विपत्ति के दिन की लालसा की है। जो कुछ मैं बोला वह तुझ पर प्रकट था। मुझे न घबरा, संकट के दिन तो मेरा शरण स्थान है। हे यहोवा, मेरी आशा टूटने ना दे, मेरे सताने वालों ही की आशा टूटे, उन्हीं को विस्मत कर, परंतु मुझे निराशा से बचा, उन पर विपत्ति डाल और उनको चकनाचूर कर दे। निराशाएं किसके जीवन में नहीं आती, परंतु परमेश्वर हमें आशा देता है। और मैं भी बहुत बार स्ट्रेस में आता हूं, बहुत बार। सबसे बड़ी स्ट्रेस की जो मेरी वजह है, सेवकाई के कामों को पूरा होते ना देखना। And what do I say? I say I am a servant. मैं सिर्फ एक सेवक हूं। सर्वेंट मीन्स सेवक। जो मालिक है वो इसे देख लेगा। जो मुझसे नहीं हो रहा, जो मैं ठीक से नहीं कर पा रहा, जो मेरी सामर्थ से बाहर है, जो मैं नहीं कर सकता, मैं वो मालिक को बता दूंगा, प्रभु को बता दूंगा, अपने परमेश्वर को बता दूंगा। मेरा रिश्ता परमेश्वर के साथ है, मनुष्य के साथ नहीं, जो मेरे लिए शायद ही कुछ कर सके, परंतु यहोवा मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। और इसीलिए मैं yashu mashi नासरी के नाम से जो कुछ मांगता हूँ, जैसा प्रभु से बात करता हूँ, प्रभु मार्ग खोलता है।
उन्नीस पद, यहोवा ने मुझसे यों कहा, जाकर सरदार फाटक में खड़े हो, जिससे यहूदा के राजा वरन यरूशलेम के सब रहने वाले भीतर बाहर आया जाया करते हैं, और उनसे कहे, हे यहूदा के राजाओं और सब यहूदियों, हे यरूशलेम के सब निवासियों और सब लोगों जो इन फाटकों में से होकर भीतर जाते हो, यहोवा का वचन सुनो। यहोवा यूँ कहता है, सावधान रहो, विश्राम के दिन कोई बोझ मत उठाओ और न कोई बोझ यरूशलेम के फाटकों के भीतर लाओ। विश्राम के दिन अपने अपने घर से भी कोई बोझ बाहर मत ले जाओ और न किसी रीति का काम काज करो, वरन उस आज्ञा के अनुसार जो मैंने तुम्हारे पुरखाओं को दी थी, विश्राम के दिन को पवित्र माना करो। परंतु उन्होंने न सुना और न कान लगाया, परंतु इसके विपरीत हट किया कि न सुने और ताड़ना से भी न माने। परमेश्वर ने अपने वचन को साफ साफ रखा है। Well when we talk about शब्द शब्द की विधि के बारे में, तो बहुत सारे लोग इसे भटकाते हैं और बहुत सारे लोग इसका सही रीति से मतलब नहीं निकालते। In the Old Testament it was really mandatory to follow the rule of Sabbath, but there are lot of thing people misunderstood this, and that's what in the New Testament, नए नियम में भी प्रभु यीशु मसीह, बहुत बार लोगों ने गलती की है इसे समझने में, लेकिन नए नियम में मसीह ने भी स्पष्ट कर दिया कि सब्त का दिन मनुष्य के लिए है, सब्त के लिए मनुष्य नहीं है। You know, हम इस बात को समझने में कई बार इतनी गलतियां करते हैं, and sometime this kind of, कुछ इस तरह के लोग जो कि गलत शिक्षाएं प्रचार करते हैं, उलझन में डाल देते हैं, और ये आपके विश्वास के लिए एक बड़ी समस्या होगी। इसलिए सोच कर सुनो किसे सुन रहे हो। इंटरनेट पे आप सब कुछ सर्व कर सर्फिंग करते हुए, यानी सर्च करते हुए, आपने जो सर्च किया, आपको जो मिल गया कंटेंट, उस कंटेंट पे भरोसा मत कीजिए। इंटरनेट पे कई सारे लोग कहते हैं इंटरनेट पे मिला है, इंटरनेट पे मिला है, इंटरनेट पर जो कंटेंट है वो ऑथेंटिक है ये ज़रूरी नहीं है। आज मैं इंटरनेट पे जो कंटेंट डालता हूँ, मतलब जो मैं लिख देता हूँ, जो मैं फ़ोटोज़ वीडियोज़ मैंने जो डाल दिया इंटरनेट पर, वो मेरा बनाया हुआ डेटा है, और अगर इंटरनेट पर है तो इसका मतलब नहीं कि वो सही है। ऐसे ही बहुत सारी गलत शिक्षाएं, गलत चीज़ें इंटरनेट पर हैं। गलत चीज़ें, गलत शिक्षाएं जो हैं, उनका आप कैसे, उसे कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे कि कौन सी सही है कौन सी गलत है, बिना वचन की गहराई को समझे, सीधे शब्दों में सिद्धांतों को समझते हुए। आगे पढ़ूंगा चौबीस पर, चौबीस वचन। परंतु यदि तुम सचमुच मेरी सुनो, यहोवा की यह वाणी है, और विश्राम के दिन इस नगर के फाटकों के भीतर कोई बोझ न ले आओ, और विश्राम दिन को पवित्र मानो, और उनमें किसी रीति का कामकाज न करो, तब तो दाऊद की गद्दी पर विराजमान राजा रथों और घोड़ों पर चढ़े हुए हाकिम और यहूदा के लोग और यरूशलेम के निवासी इस नगर के फाटकों से होकर प्रवेश किया करेंगे और यह नगर सर्वदा बसा रहेगा। लोग होम बलि, मेल बलि, अन्न बलि, लोबान और धन्यवाद बलि लिए हुए यहूदा के नगरों से और यरूशलेम के आसपास से, बिन्यामीन के देश और नीचे के देश से, पहाड़ी देश और दक्षिण देश से यहोवा के भवन में आया करेंगे। परंतु यदि तुम मेरी सुनकर विश्राम दिन को पवित्र न मानो और उस दिन यरूशलेम के फाटकों से बोझ लिए हुए प्रवेश करते रहो, तो मैं यरूशलेम के फाटकों में आग लगाऊंगा और उसमें यरूशलेम के महल भी भस्म हो जाएंगे और वह आग फिर न बुझेगी। What do you think, is it this is this happened or not? क्या लगता है आपको, ये हुआ कि नहीं हुआ? यस, ऑफ कोर्स हुआ। यहोवा की बात नहीं सुनोगे, पिता की बात नहीं सुनोगे तो पिता के पास अधिकार है और वो तुम्हें बजाएगा फिर। Yes, and there is nothing wrong. वैसे यहोवा की लाठी अच्छी है, भली है। दाऊद के पास जब समय था तो दाऊद ने कहा कि मैं दुश्मन के हाथ में पड़ूं, उससे तो अच्छा यहोवा तेरे हाथ में पड़ूं। दाऊद को सजा मिली, दाऊद ने सजा भुगती और फिर से दाऊद ने धन्यवाद करना शुरू किया। I did mistake, I have committed sin against my Lord. मैंने गलती है, मैंने मेरे परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया है, इसीलिए मुझे सजा मिली है और अब मैं दोबारा ये ना करूं। वो तुरंत धन्यवाद में लग गया। प्रभु आपको आशीष करे। ये है चैप्टर 17 बुक ऑफ यिर्मयाह। यिर्मयाह की पुस्तक मजेदार पुस्तक है। आमीन। Let's pray. Father Lord, आपके लिए धन्यवाद, आपकी स्तुति, तारीफ और जय जयकार। तेरे लोगों को तो फलवंत कर, बलवंत कर, बुद्धि दे, ज्ञान दे, समझ दे। तेरे आगमन के दिन के लिए प्रभु हमें आत्मिक रीति से मजबूत बना दे, ताकि मर्जी तेरी पूरी करें। मसीह यीशु के नाम से दुआ मैं मांगता हूँ, आमीन। प्रभु आपको आशीष करे, फलवंत और बलवंत करे, अपनी मर्जी में ले चले। जय मसीह की।
जब भी कभी हम इस तरह का काउंटडाउन देखते हैं तो हमारा उत्साह बढ़ जाता है कि अब क्या होने वाला है। यकीन मानिए ऐसा ही काउंटडाउन चल रहा है जो बहुत जल्दी खत्म होगा और उसके बाद हमारे मसीह, हमारे उद्धारकर्ता का आगमन होगा। क्या आप तैयार हैं? और अगर नहीं तो आज ही तैयारी शुरू कीजिए। Visionary Radio पर 24 घंटे सातों दिन।